हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं दिल्ली सल्तनत। हम दिल्ली सल्तनत के अंदर सिर्फ स्लेव डायनेस्टी ही आज पढ़ेंगे, क्योंकि अगर मैं सारी डायनेस्टियाँ एक साथ पढ़ाने लग गया तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी, और इसके अंदर हम सिर्फ फैक्ट्स पढ़ेंगे और कुछ नहीं, ताकि जल्दी जल्दी से हम रिकॉल कर सकें उन सब चीज़ों को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा पढ़ लेंगे मोहम्मद गोरी के बारे में, क्योंकि मोहम्मद गोरी का डायरेक्ट तो इन्वॉल्वमेंट कोई नहीं है दिल्ली सल्तनत के अंदर, पर इनका इनडायरेक्टली बहुत बड़ा रोल है उसके अंदर। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मोहम्मद गौरी, इन्होंने इंडिया पर राज 1175 से 1206 एडी तक करा है, और इन्होंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट लड़ाइयाँ लड़ी हैं। उसमें से पहली है फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन की। तराइन के अंदर ये हार गए थे और पृथ्वीराज चौहान ने इनको मारा नहीं था और ये उनको छोड़ दिया था कि तू भी चला जा, और वो सबसे बड़ी गलती थी पृथ्वीराज चौहान की। अगर वो गौरी को उस टाइम मार देते लड़ाई के अंदर तो ये history ही कुछ और होती, पर उन्होंने नहीं मारा। तो अब इनके अंदर बदले की भावना आ गई कि उसने मुझे कैसे हरा दिया गौरी, गौरी के अंदर। तो वो वापस गए और उन्होंने सेकंड बैटल ऑफ तराइन के अंदर पृथ्वीराज चौहान को ख़त्म कर दिया। उन्होंने वो गलती नहीं करी जो पृथ्वीराज चौहान ने करी थी। उसके बाद इन्होंने लास्ट राजपूत रूलर जयचंद को बैटल ऑफ चंदावर के अंदर भी हरा दिया था ग्यारह सौ चौरानवे के अंदर। और इन्होंने अपॉइंट करा कुतुबुद्दीन ऐबक को एज अ गवर्नर लाहौर के अंदर। और ये मेन स्टेप है जिससे आपका दिल्ली सल्तनत के साथ लिंक जुड़ेगा, क्योंकि गौरी के मरने के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही शुरू करी थी स्लेव डायनेस्टी। स्लेव वो कोई ग़ुलाम नहीं थे, बस वो किसी के अंडर काम करते होते थे। जैसे आजकल सबसे बड़ा प्राइम मिनिस्टर है, उसके नीचे कई बंदे काम करते हैं, तो उसमें एक बंदा राजा बन गया तो उसको स्लेव डायनेस्टी का नाम दे दिया गया और कुछ नहीं। अब इनकी मृत्यु हो गई थी बारह सौ छः डी के अंदर। तो अब यहाँ से दिल्ली सल्तनत शुरू होगी। तो दिल्ली सल्तनत के अंदर जो सल्तनत है हम सबसे पहले वो सबको पढ़ लेंगे, फिर मैं उनको ट्रिक बताऊंगा उसको कैसे याद करना सबको। तो पहले हम सारी सल्तनत देख लेते हैं। सबसे पहले आई थी स्लेव डायनेस्टी, फिर आई थी खिलजी। इसके ऊपर आपने मूवी भी देखी होगी अलाउद्दीन खिलजी की, जो ये वो उन डायनेस्टी से बिलोंग करते थे। और तुगलक डायनेस्टी आई थी उनके बाद, उनके बाद सैयद आए थे और सैयद के बाद लोधी आए थे। अब इन सबको याद, इनके ऊपर बहुत क्वेश्चंस बन जाते हैं कि सीरियल में लगाइए कि कौन सी पहले आई थी कौन सी बाद में। तो अब इन सबको याद करने के लिए एक ट्रिक बनाई है। गुड़ खाया तसले से, से लोधी ने। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, गुड़ खाया तसले से लोधी ने। कितना आसान है। गुड़, गुड़ से आप कंफ्यूज मत होइएगा। गुड़ से हम ग़ुलाम याद कर सकते हैं, और ग़ुलाम को इंग्लिश में कहते हैं स्लेव। तो गुड़ खाया तसले से लोदी ने। तो हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम कौन सी डायनेस्टी पढ़ेंगे? स्लेव डायनेस्टी। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। और इनको लखबख्श भी कहा जाता था, क्योंकि बहुत दरिया दिल इंसान थे, इसलिए इन्हें लखबख्श भी कहा जाता था। और इन्होंने दो मॉस्क्यू बनाए हैं। सबसे पहले कुव्वतुल असलम दिल्ली के अंदर और ढाई दिन का झोपड़ा अजमेर के अंदर। और ये क्वेश्चन तो इतना रिपीट हुआ है ना हर एग्जाम्स के अंदर कि वो पोलो खेलते हुए कौन मरा, तो वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक। पोलो की जगह चौगान भी यूज़ कर सकते हैं वर्ड, तो उनका आंसर हमेशा कुतुबुद्दीन ऐबक होगा, कंफ्यूज मत हो जाइएगा। अब इनके बाद आए थे इल्तुतमिश। 1210 के अंदर इल्तुतमिश इनके जवाई थे। इनके बेटे को गद्दी नहीं मिली है, इसके जवाई को गद्दी मिली थी। उन्होंने लड़ाइयाँ भी की हैं, वो हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अब ये कौन थे? सन इन लॉ थे कुतुबुद्दीन ऐबक के। और इन्होंने Rajput ruler of Ranthambore, Ujjain, Bengal, Bihar के सबको हरा दिया था। इतने अच्छे रूलर थे। और क्या चंगेज़ खान, क्योंकि उस टाइम पे चंगेज़ खान के बहुत बड़ा था, वो आता था लूट के चला जाता था, तबाही में जाके चला जाता था। तो इल्तुतमिश ने दिमाग लगाया कि अगर मैं चंगेज़ खान के दुश्मन को दुश्मन बना लूँ तो चंगेज़ खान मुझसे खुश हो जाएगा कि दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त। तो इसने क्या करा, जो चंगेज़ खान के दुश्मन थे उनको अपने स्टेट के अंदर अलाउ ही नहीं करा आने के लिए। तो इससे चंगेज़ खान खुश हो गया और वो उनकी सल्तनत के अंदर कभी वापस नहीं आया। और इन्होंने एक मॉस्क्यू बनाया और एक टॉम बनाया। जो मॉस्क्यू था वो बदान के अंदर बनाया और टॉम है और रेड स्टोन का दिल्ली के अंदर बनाया, इसकी फ़ोटो है। और उनकी डेथ हो गई थी 1236 के अंदर। अब रज़िया सुल्तान जो कि इल्तुतमिश की बेटी थी, उसने थ्रोन संभाला। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सिर्फ इकलौती लेडी रूलर थी सल्तनत की, तो प्लीज़ इसको बड़े याद रखिए, बहुत क्वेश्चन आते हैं इसके ऊपर। और जो ये थी रज़िया सुल्तान, ये एक लड़के की तरह ही ड्रेसअप करती थी, इन्होंने कभी भी लड़की की तरह ड्रेसअप नहीं करा। इसीलिए अब एक आम आदमी आज भी ले लीजिए, उस टाइम की तो बात छोड़िए, अगर मेरा कोई हेड या कोई बड़ा होगा तो आदमी के थोड़े वो आ जाते हैं कि मन में कि भाई लड़की मेरे ऊपर कैसे निकल गई। तो उस टाइम तो बहुत ज़्यादा थी। तो अब ये रा, राजा की गद्दी पे बैठी हुई थी, तो लोग इससे बहुत नफरत करने लग गए, जिसके जो नोबल से अब एक लड़की मुझे हुक्म देगी, काइंड ऑफ that stuff शुरू हो गया उनके बीच में, और लड़ाइयाँ शुरू हो गई थी आपस में। तो इनकी मृत्यु हो गई थी 1240 के अंदर। अब इनके बाद इंपॉर्टेंट रूलर आए गयासुद्दीन बलबन। अब 1240 से लेकर 1266 तक के रूलर आपको याद करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उन्होंने कुछ खास करा ही नहीं। उनके बाद जो इंपॉर्टेंट रूलर है, मैंने आपको पहले कहा था, इसके अंदर सिर्फ हम फैक्ट्स पढ़ेंगे जो इंपॉर्टेंट है। तो गयासुद्दीन बलबन आए हैं उनके बाद। अब इन्होंने नसीर उद्दीन मोहम्मद के बाद थ्रोन पे बैठे हैं 1266 एडी के अंदर।
और इन्होंने अपने जो चीफ थे ना, उनकी एक टीम बना दी थी, जैसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, उनको उसका नाम दे दिया था फोर्टीज़, जो उनके बाद में इनके आगे जाके इनके ग़ुलाम हो गए, क्योंकि इनकी थोड़ी आदत राजे महाराजों वाली थी। ये इन्होंने एक बड़ी अच्छी प्रैक्टिस, अच्छी तो नहीं कहूँगा मैं, बस इन्होंने प्रैक्टिस शुरू कराई थी सिजदे की, कि आगे मुझे सिजदा करें। अब इनकी डेथ हो गई थी 1286 एडी के अंदर। उनके जो सक्सेसर थे वो बहुत वीक थे, मतलब उन्होंने कुछ खास करा नहीं और आसानी से हार जाने वाले थे, ताकतवर कोई नहीं था। इसीलिए जलालुद्दीन खिलजी ने कैकाबाद का मर्डर करा और थ्रोन पे 1290 एडी के अंदर बैठे। स्लेव डायनेस्टी यहाँ पे ख़त्म हो गई है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने सब डिस्कस कर लिए हैं। Thank you. इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स के अंदर कि आपने आगे क्या पढ़ना है। Thank you.